आज के वीडियो में मैं आपको बताने बाला हूँ जो screen recorder software OBS studio होता है वो हम लोग हमारे Windows operating system में या Windows वाले laptop में कैसे install कर सकते हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे एक browser open करेंगे और जैसे में browser open करूँगा तो यहां पर search करूँगा OBS studio download तो यहां पर जैसे OBS studio download यहां पर search करूँगा तो कुछ इस टाइप से लिंक open हो जाएगी तो जो पहली लिंक आ रही है हमारी OBS project.com मैं क्या करूँगा इस पर क्लिक करूँगा download वाले लिंक पहर तो जैसे ही मैं यहां पर क्लिक करूँगा यहां पर देखो विंडोस का options आ रहा है apple का options आ रहे है तो मुझे जो भी operating system download करना होगा वह मैं यहां पर select करूँगा तो यह Windows पर मैं click किया तो जैसे ही मैं Windows पर click किया मिर पास यहां से installer आ गया Download installer का का options आ रहा है यहां पर already तो मैं क्या करूंगा मैं डारेक्ट डाउनलोड इंस्टॉलर पर क्लिक करूंगा यहां पर देख सकते हैं डाउनलोड इंस्टॉलर पर जैसे ही क्लिक करूंगा तो यहां पर राइट हैंड साइड में आप देख सकते हैं मेरी तो आप लोग सभी लोग देख सकते हैं यहां पर OBS Studio यहां पर कंप्लीटी डाउनलोड हो चुका है 130 MB का तो मैं क्या करूंगा इस पर डबल क्लिक करूंगा जैसे ही हम हम लोग इस पर double click करेंगे इसको क्या करता हूं मैं minimize कर देता हूं और यहां पर देख सकते हैं लोग आमेंसे यह कुछ permissions पांग रहा है तो मैं क्या करूँगा इस permissions को yes कर दूँगा तो जैसे ही यह permissions को मैस करूँगा कुछ इस टाइप से विंडो ओपन होके आजाएगी मेरे सामने मैं next पर क्लिक करूँगा फिर next पर क्लिक करूँगा फिर यहां पर देख सकते हैं पाथ पूछ रहा है हम लोग कहां इंस्टॉल करना चाते हैं मैं डिफॉल्ट पाथ पर क्लिक करके इंस्टॉल पर क्लिक कर दूँगा तो मेरा OBS studio का installation चाल दो चुका है तो यहां पर downloading installation और प्रोग्रेस हैं तो धीरे-धीरे थोड़ा सा टाइम लगए कि इसको इंस्टॉल होने में थोड़ी देर हम लोग वेट कर लेते हैं कि तो देख सकते हैं मेरा OBS studio कंप्लीट डाउनलोड हो चुका है तो मैं यहां पर चेक बॉक्स इनेबल ही रहने दूँगा और फिनिस पर क्लिक कर दूँगा तो जैसे मैं फिनिस पर क्लिक करूँगा तो थोड़ी देर वेट करते हैं हम लोग कि और मैं अपने विंडोस को रिफ्रेस्स कर लेता हूं जब तक तो यह मेरे स्ट्रॉड्यसन कंप्लिट हो चुका थो हम लोग क्या करते हैं यह बीशिटै यहां पर डाउनलोड हो चुका है हमारा तो देख सक्ते है यहां पर ऑटोमेटिकली ओपन हो चुका है तो हम हम लोग क्या करेंगे next पर ग्लिक कर देंगे हम लोग हमारा जो भी configuration है वो क्या करना चाहते हैं हम लोग recording करना चाहते हैं कि हम लोग सिर्फ streaming करना चाहते हैं तो मैं यहां पर क्या करता हूं देता हूं कि optimize just for recording I will not be streaming तो कोई भी option आप चूश कर सकते according to your convenient और मैं next कर देता हूं फिर यहां पर देखें यह हमसे पूछ रहा है कि हमारे जो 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 canvas है इसका size आप क्या यूज करना चाहते तो मैं default वाला ही रहने देता हूं और यहां पर next कर दूंगा फिर यहां पर hardware configuration फगेरा जो भी है default option ही रहते देता हूं reply setting कर देता हूं finally तो देख सकते हैं हम लोग यहां पर मेरे पास यह OBS studio completely install हो चुका है और यह मेरे सामने आ चुका है जो भी मैं यहां पर audio बोल रहा हूं वह देखो यहां पर blink हो रही है तो मैं क्या करूंगा अब मेरे पास different options है यहां पर sources और scene तो मैं क्या करता हूं यहां पर sources के plus पर क्लिक करता हूं तो देख सकते हैं मेरे पास यहां पर options आ रहे हैं तो मैं क्या करता हूं पहला option display capture का select करता हूं क्योंकि मुझे recording करनी है जो भी मैं display को capture करना चाहता हूं यह display को screen को record करना चाहता हूं तो पहला option क्पी करोंगा ठीक है और यहां पर डिस्प्ले केप्चर का क्रेक्ट नूँ पर किलिक करके मैं ओके पर क्लिख कर दूगा तो जैसे यहां पर ओक करूंगा मेरे यहां पर option आएगा मैं कुछ भी चेंज नहीं करूंगा default option नहीं दूंगा और okay कर दूंगा तो देखें यह मेरा screen display capture का screen यहां पर चुका है तो जो भी मैं कुछ भी पढ़ाऊंगा आपको या जो भी कुछ करूंगा तो वह everything यहां पर display पर capture हो जाएगी फिर मैं क्या करता हूं सपोस करो मुझे हम मेरा webcam भी इंसर्ट करना है मैं लाइब teaching कर रहा हूं और मुझे यहां पर webcam भी मैं अपने आपको दिखाना चाहता हूं webcam के तरूं तो मैं यहां पर क्या करूंगा अब यह दि मुझे जैसे सपोस करो मैं online teaching करता हूं और मैं अपने आपको webcam में दिखाना चाहता हूं तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे यहां पर एक और option होता है और यहां पर आप आएंगे हम लोग video capture device करके एक options होते है इस पे click करेंगे जैसे ही मैं इस पे click करूँगा तो देखे खेंगे करूंगा यहां पर वीडियो capture device में तो क्या होगा मेरा webcam चलू हो जाएगा और जो भी मैं recording करूंगा तो मेरा यहां पर क्या होगा webcam चालो हो जाएगा तो webcam सो recording स्टार्ट हो जाएगी तो मैं एक अगरता हूं यहां पर different options है हम लोग क्या करते हैं अभी default option नहीं रहने देते और इस पर okay पर click कर देता हूं जैसे ही मैं okay पर click करूंगा तो देखिए यहां पर 이 screen यह चीकर्णन सबस्ति करो को मैंफ च्रीन को चोटा करना चाहते हूं तो चोटा भी कर सकता हूं और देखिए मैं सबस्कोरों इसको इसको इधर लगाना चाहता हूं राइट में तो इधर में लगा सकता हूं यदि मुझे left में लगाना है तो मेरी मुझे यहां पर इसको अटेच करना है सपोस करो कुछ लोग जब टीचिंग करते तो left and side में बिलो बार पर इसको लगा लेते तो हम लोग ऐसे इसको लगा सकते हैं दूसरा हम लोग आते हैं जैसे इसे प्लिक करता हूं कर दैच हम लोग जैसे सेटिंग पर कलिक करऊंगा है तो यहां पर हम लोग देख सकते हैं वीडियो करके आ रहा है options तो देखे video options में तो हम लोग क्या करता है जो बेस options होता है यहां पर भी हम लोग क्या करेंगे यहां पर down arrow पाएंगे और जो बेस वाला size होगा उसी को मैं select कर दूगा तो क्या होगा कि इससे resolutions काफी अच्छा आता है जो बेस का resolutions होता आउटपूट रिजियोशन दोनों को सेम करूंगा कॉमन एफ एस बैल्यू 30 रहने दूंगा ठीक है और मैं इसको क्या करूंगा एप्लाई पर क्लिक कर दूंगा ह है कि सपोसक्त करूं मुझे रिकॉर्डिंग सिप्ट और क्यों कना गया है दो मैं और गया दूंगा specific म्यूंत ने और क्यों प्रेस करो तो मेरी रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जाए और मैं क्या करता हूं इसको एपलाई कर देता हूं और पर क्लिक कर देता हूं तो मेरी सेटिंग्स जो हो गई और और उप्शन को कि यहांप यां पर यातकिए फाइल में हम लोग चलते हैं बिए। तो मैं यहां पर जांगा तो यहां पर यहां पर उप्सेंज सकते एक सकते मेरी रिक और यह था मिझे इस से होगा यह और convert करना हो तो में क्या कर algorithiorंगा बापस से हमारे obus studio में जाएंगे हम वुग और यह file इस्ट्यूट्यूटी में जाएंगे हमगे इस फाइल का आप्सन्ज ते में टारहे हैं और को आथा रहा है और है सनल पर ठोड छाएंगे हम लोग और मैं जाके show recordings में जाके check करता हूं कि MP4 में convert हुई है नहीं देख सकते यह देखो अब देखो इसका right वाले का मैं क्या करता हूं properties पर जाता हूं और देखें यह क्या होगे .mp4 format में convert हो गई तो मैं यहां पर क्या कर सकता हूं हम direct किसी file को mkv format में download करूंगा और इसको convert भी कर सकता हूं मैं MP4 में हमेज़ा हम लोग mkv format में download करेंगे क्योंकि कई बार error वगएर आती कोई technical issue आता तो recording क्या होती है इसमें कोई problem नहीं होती mkv format में तो आप हम लोग बापस चलते obs studio में तो देख सकते यह जो मुझे आपको बताना था तो मेरा एक यहां पर proper obs studio इंस्टॉल हो चुका है आप लोग recording कर सकते हैं वीडियो बनाना चाहें वह कर सकते और मैं आपको एक और चीज बताता हूं जै के थुरू आप कुछ भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं या माउस की तरह उपयोग कर सकते हैं टीचिंग के लिए वेकॉम का लैपटॉप के साथ में यह यूज होता है तो मैं आपकी लिंक इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दूँगा आपको यह पर्चेस करना ह तो आप में से कोई टीचिंग फिल्ड में जाना चाते हैं और एजुकेशन फिल्ड में आप आप आनलाइन टीचिंग करना चाते हैं तो इन सब चीजों की OBS Studio की आपके जरूद पड़ेगी आपको वेकॉम की जरूद पड़ेगी आपको अच्छे माइक की जरूद पड़ पड़ेगी